आपने कभी बच्पन में स्टैचू स्टैचू खेला है? नहीं? अरे कोई बात नहीं, अब खेलो, सरकार आपके साथ रोज खेल रही है, कैसे? अरे भई समझाता हूँ 3000 क्रोर्स के कॉस, 33 मन्स कंस्ट्रक्शन टाइम के बाद भारत का एक सपना कम से कम आज पूरा हुआ इतिहास के भुलाए लीडर और कॉंग्रेस के दबाए नेता सर्दार पटेल मानो आज फिर जीवित हो उठे एक प्रकार से इतिहास के जरोखें से इस महापुरुष के नाम को या तो मिटा देने का प्रयास हुआ या तो उसको छोटा करने का प्रयास हुआ अब देखो इसमें कोई दो रहे नहीं है कि कॉंग्रेस ने सर्दार को कम्प्लीटली भुला दिया था लेकिन आज सर्दार को बीजेपी किस वजह से याद कर रही है आइरेन मैन ओफ इंडिया लिखा बीजेपी स्पोक्सपर्शन तेजिंदर बग्गा ने ऐसे बहुत सारे और तस्वीर देखकर ये सोचना पड़ा कि भाई यहाँ प्रमोशन किसका हो रहा है सर्दार पटेल का या किसी और का लेकिन आप ये सब कहा सोचेंगे आप तो स्टैचू स्टैचू केल रहे हो बिल्कुल फ्रोजन चलिए स्टैचू अफ यूनिटी की बात करते हैं इस विशाल मूर्ती की सबसे चौका देने वाली बात उसकी उचाई नहीं है बलकि टाइम टेकन फॉर कंस्ट्रक्शन है ओनली 33 मद्स यहां लोगों के 80, 90, 100 पूरे महिने हो जाते हैं उनको अपना घर नहीं मिलता लेकिन यहां देखिए चीनी भाई आए पैसा खाए और मूर्ती बना के चले भी गए लेकिन आप और हम अपने घर का EMI भरते रहते हैं और यह सब स्टैचू स्टैचू खेलेंगे यह सब सवाल थोड़ी न पूछेंगे हम और दूसरी सबसे चौका देने वाली बात इस महान विशाल स्टैचू की ना अगैन उचाई नहीं है उस पर आया गया खर्चा 3000 करोर्ज इसमें क्या-क्या बन सकता था? दो नए IIT बन सकते थे दो नए AIMS के कैंपस बन सकते थे या फिर पाँच नए Permanent IIM कैंपस बन सकते थे पाँच सोलर पावर प्लांट बन सकते थे या फिर छे मार्स मिशन यानि छे मंगल यान मिशन या फिर दो चंदर यान टू मिशन भी हम कर सकते थे इतने ही पैसे में हम 40,000 हेक्टेर ओफ क्रॉप्स को इरिगेट कर सकते थे या फिर 400 से भी जादा स्मॉल चेक डैम बना सकते थे तो भाई इतना खर्चा क्यों हुआ ये पैसा वापस कब आएगा 100 साल में आएगा ये सब सवाल हम नहीं पूछ सकते हैं हम तो क्या कर रहे हैं हम तो स्टैचू स्टैचू खेल रहे हैं अच्छा चलो कोई न देश की यूनिटी का मामला है यूनिफाइ करना है मूर्ती बना की यूनिफाइ करना है खर्चा तो होगा लेकिन इतना खर्चा करने के बाद भी सरदार पटेल जी अपने इस नए कद पर कुछ ही दिन कायम रहेंगे क्योंकि महराश्रा गवर्मेंट has decided to make it even taller even bigger 202 नहीं नहीं कितना है अजकल शायद मेरे खर्चा 212 मीटर है और कुछ दिन बाद और भी बढ़ सकता है इतना बड़ा होगा हमारा शिवाजी दा ग्रेट स्टैचू यानि नहरू के बाद औरंजेप को भी तो उसकी आउकाद याद दिलानी है आए वो बात अलग है कि हमें विधर्ब के फार्मर्स को देने के लिए पैसे नहीं है महाराश्ट्रा में ड्राउट प्रॉब्लम को सॉल्व करने का कोई सेलूशन नहीं है मुंबई को हर साल हम डूबने से बचा नहीं सकते हैं लेकिन शिवाजी दा ग्रेट के लिए अब देखिए ये सा बात हमें और आपको समझ में नहीं आए लेकिन कितने सारे फाइदे हैं एक बड़ी सी मूर्ती बनाने में सरकार के परफार्मेंस पर सवाल उठने बंद हो जाते हैं गरीबी और रोजगार के सवाल डस्बिन में चले जाते हैं ओपोजिशन की बोलती बंद यू समझ लीजिए कि एक मूर्ती के वजण में सारे एहम सवाल दब के रह जाते हैं अब देखिए ना किसान गन्ये का भुकतान और फसल का वाजिब दाम मांगते रहे लेकिन मामला सर छोटू राम की मूर्ती से सेटल हो जाता है मैं बोलूँगा सर छोटू राम आप सब बोलेंगे दो बार बोलेंगे अमर रहे अमर रहे सर छोटू राम एनिवे बड़ी बड़ी स्टैचू तयार होने के फाइदे और भी हैं अब कराची और लाहौर वालों के सपनों में नहीं सच्ची में उनको दिखेगा सरदार पटेल और शिवाजी दग्रेट के स्टैचू इससे उनके दिलों में हमेशा देशत रहेगी दाउद इबराहिम तो भी पुलीस को अपने आप जाके सरिंडर कर देगा इसलिए तो और भी नए नए बड़े बड़े स्टैचू बन रहे हैं शिवाजी, शिवा, अंबेतकर, रामनूजा, हनुमान, बासवा, बुद्धा इन सब के टीचिंग्स हमें पता हो या ना हो लेकिन वोट पाने के लिए, सवाल दबाने के लिए मूर्ती बनाना ज़रूरी है और जनता भी तो कितनी भोली है अपना ही टैक्स का पैसा जाते देखती है फिर मूर्ती देखती है, ताली भी ढोकती है इसे कहते हैं पॉलिटिक्स पटेल को याद करने के लिए और भी कई तरीके थे उनको सम्मानित करने के लिए और भी तरीके थे बुक्स, मूवीज, प्रोजेक्ट्स आफ्टर हिम, एजुकेशन लेकिन स्टैचू स्टैचू खेलने से शायद सबसे ज़्यादा वोट्स मिलते हैं विकास से भी ज़्यादा अरे, आप अभी तक यहाँ हो? हैं? स्टैचू देखने नहीं गए? अरे, देखो, अगर कभी स्टैचू स्टैचू खेलने से फुरसत हो तो जरूर इस चैनल पे आईए लाइक बटन दबाईए, सबस्क्राइब दबाईए थोड़े से सवाल पूछिए मन को थोड़ा फ्री करिए, ब्रहमित होना बंद करिए, लेकिन हाँ, अगर आपको ये सब बकवास लगता है, तो भी, मदर सिस्टर बहुत याद कर रही थी पिछले कुछ दिनों से आप लोग आचकल कुछ कमेंट्स लिखते हो तो जरूर लिखिएगा, लेकिन अगर आप चाहते हो कि कुछ और ऐसे सवाल उठाए जाएं, कुछ और ऐसी बाते हों, स्टैचू स्टैचू खेलना हम बंद करें, तो जरूर सब्सक्राइब करिए इस चैनल को, आप सपोर्ट भी कर सकते हैं इस चैनल को on patreon.com slash akashmanagy one time आप contribution कर सकते हैं insta mojo पे भी, और saturday night live पे आप हमें join कर सकते हैं, आपके सवाल हम answer करते हैं, और कुछ सवाल मैं आप से पूछता हूँ, और वो एक interactive session रहता है, चलिए आईए और मस्ती करते हैं, और news के बारे में पता करते हैं, और कम से कम statue statue खेलना बंद करते हैं